F welcome back to my new video. तो भाई लोग इस वाले वीडियो में आपको देने वाला हूँ ए डब्ल्यू एम के tips and trick भाई, जिससे आप लेजेंड प्लेयर बन सकते हो ए डब्ल्यू एम के, अगर आप इन सारी tips को अच्छे से फॉलो करोगे तब। तो देर किसका करना, चलो वीडियो को स्टार्ट करते बिना किसी इंट्रो के। तो भाई लोग वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ करना चाहूँगा, वीडियो को आप लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर देना और भाई वीडियो को शेयर भी कर दो और एक प्यारा सा भी कमेंट कर देना। अब चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग हमारे फर्स्ट टिप ये है कि आपको सेंसिटिविटी क्या रखनी चाहिए। भाई लोग मैं आपसे कई बारी वीडियो में बता चुका हूँ कि सेंसिटिविटी हमेशा अपनी हंड्रेड रखना। जैसे मेरा six G B RAM phone है, फिर भी मैं सारी चीज़ें हंड्रेड रखूँ, जनरल से लेके रेड डॉट से लेके स्नाइपर स्कोप तक भाई सब कुछ हंड्रेड है मेरा। और भाई हंड्रेड सेंसिटिविटी रखो ना, आपका गेम प्ले एकदम स्मूथ चलने वाला है। एक बार ट्राई करके देख लेना। अगर आपको इसके फुल वीडियो चाहिए तो आप बता देना, मैं ला दूंगा। और भाई लोग आप लोगों को लग रहा हो कि ये जनरल इंपॉर्टेंट होता है, जनरल को हंड्रेड रखो, बाकी चीज़ों को कम कर दो, आपका गेम प्ले स्मूथ नहीं चलने वाला। फिर भी भाई जनरल को हंड्रेड रखो, बस आपकी मूवमेंट आएगी। अगर आप स्कोप कर लोगे या फिर रेड डॉट में आपकी काफ़ी ज़्यादा परेशानी दिक्कत आने वाली है, तो हमेशा भाई को सब चीज़ें हंड्रेड रखनी है। चलो मैं आपको प्रैक्टिकल करके बता देता हूँ। तो भाई लोग मैं ट्रेनिंग ग्राउंड में आके ए डब्ल्यू एम परचेस कर लिया हूँ। अब देखो मैं चैनल अपना एकदम जीरो कर दिया, फिर मेरी मूवमेंट देखने इतनी घट्टे हो जाने वाले हैं। ये देखो अभी मेरी मूवमेंट ऐसी है, वो भी मैं गेमिंग ग्लव लगाया हूँ अपने। तब आप सब इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपकी मूवमेंट कितनी ख़राब हो जाती है जीरो सेंसिटिव पे, यानी जीरो जनरल पे। अब मैं सेंसिटिव हंड्रेड कर लेता हूँ, उसके बाद से देखो भाई मेरी मूवमेंट कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ होने वाली है और मैं गेमिंग ग्लव भी अपने उतार देता हूँ। तो गाइस मैंने अपनी हंड्रेड सेंसिटिव कर ली, यानी हंड्रेड जनरल कर लिया। अब मेरी मूवमेंट देखो विदाउट गेमिंग ग्लव कुछ नहीं लगाया, अभी मैंने नॉर्मल फिंगर से खेल रहा हूँ। और देखो भाई मूवमेंट में कितना ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। आप पहले देख रहे हो भाई एकदम पूरी ताकत लगा दे रहा है, तब जाके हल्का सा कैरेक्टर मेरा हिल रहा था। अब देखो मैं पूरा भाई हल्का सा करो हिल जा रहा है। तो भाई लोग अभी मैंने अपना स्नाइपर स्कोप जीरो कर लिया। जस्ट सपोज मेरे सामने बंदा और वो भाग रहा है, तो मैं बंदे का पीछा देखो मैं कैसे करूँगा स्कोप लगा के। मान लो बंदा बहुत दूर है मेरे से, तो देखो मान लो मेरे सामने ये बंदा है और ये भाग रहा है, तो देखो मैं एकदम पूरी ताकत लगा रहा हूँ गेमिंग ग्लव के साथ, तब भी भाई एकदम ताकत के साथ इधर से उधर जा रहा है, हल्का सा भाई पूरी ताकत लगाने के बाद हल्का सा जा रहा है। इसे कहते हैं भाई स्नाइपर स्कोप जीरो करने का घाटा। और आपकी एक्यूरेसी भी हल्की फुल्की डाउन हो जाती है। अगर मैं स्नाइपर स्कोप फुल करूँगा तब देखो मान लो ये बंदा है, इससे दूर ही समझ लो पिछले वाले से, जस्ट सपोज यहाँ पे बंदा है, मैं एक स्क्रॉल मारूँ भाई मैं अपने पास आ जा रहा हूँ, मतलब एडम के पास आ जा रहा हूँ। ये बंदा भाग गया तो मैं आसानी से उसका पीछा कर सकता हूँ। ये फ़ायदा होता है जीरो स्कोप और हंड्रेड स्कोप का। तो आपको स्नाइपर स्कोप हमेशा हंड्रेड रखना है। सेंसिटिविटी आपको समझ आ गई हो। बढ़ते अपनी नेक्स्ट टिप की ओर। तो भाई लोग हमारी नेक्स्ट टिप ये है कि आपको अपना कस्टम एच डी भी हल्का सा चेंज करना पड़ेगा। तो आपको चेंजेस क्या लाना है आपको कस्टम एच डी में अपने, तो देखो मान लो ये जैसे लोकेशन मार्क करते जैसे वो उससे मैं एकदम अपने एम बोर्ड के पास चिपका दे रहा हूँ। कुछ इस प्रकार से मैंने यहाँ पे एम बोर्ड के पास अपने इसे डाल दिया जहाँ से लोकेशन मार्क करते हैं।
उसे सेव कर लेना। आपको इमोजी डालनी है, इमोजी मतलब जहाँ से आप इमोट दिखाते हो वो डालना है, या फिर आप जहाँ से पैट का इमोट दिखाते हो वो डालना है। तो देखो अभी ट्रेनिंग ग्राउंड में जाते हो और आपको फ़ायदे दिखाते हो भाई इसके। तो भाई लोग आप सब भी देखो भाई मैं आसानी से बंदों को मार पा रहा हूँ, मतलब मेरे को पता चल जा रहा है कि बंदे कहाँ हैं। मतलब एम बोट आप नॉर्मल ए डब्ल्यू एम कोई से भी स्नाइपर गन चलाओगे तो उसमें एम बोट नहीं आता। वही आप ऐसे मार्क कर दो तो एम बोट के पास, तो आपका एम बोट भी पता चल जाएगा कहाँ है। देखो मैं बाहर आ गया, अब सामने से बंदा आ रहा है तो मैं आसानी से डिटेक्ट कर सकता हूँ क्योंकि मैंने ये लोकेशन वाला मार्क कर दिया है अपने कस्टम एच डी के लगा दे जहाँ पे अपना एम बोट रहता है। और नॉर्मली आपको एम बोट देखने को नहीं मिलेगा। जैसे इस बंदे को मैं आसानी से डैमेज दे पा रहा हूँ, वैसे ही मैं ए डब्ल्यू काफ़ी कम चलाता हूँ तब बता रहा हूँ भाई। आप जब नया नया ए डब्ल्यू एम सीखो तब आपको परेशानी आने वाले है, क्योंकि भाई आप बंदों को डिटेक्ट नहीं कर पाओगे क्योंकि आपका एम नहीं जाएगा बंदों के ऊपर। वहीं आप एक से दो हफ्ते सीख लो, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आप हटा देना, फिर देखना भाई आपका गेम प्ले कितना इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि आपको पता चल गया होगा कि बंदों के ऊपर एम कैसे करना है कैसे नहीं करना, आपको पूरा ए टू जेड आ जाएगा। तो भाई लोग ये वाली टिप एकदम भाई माइंड ब्लोइंग होने वाली, क्योंकि हमारी लास्ट टिप और सबसे इंपॉर्टेंट टिप है। तो आप सबके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि भाई तू इतनी जल्दी स्कोप कर ले रहा है, गन चेंज कर रहा है, हम कैसे करें भाई, हमारी तो प्रैक्टिस ही नहीं है। तो भाई लोग मैं कुछ नहीं करता इसमें से, बस मैं फायर बटन दबाता हूँ और गन चेंज कर लेता हूँ। अब आप सब कहोगे भाई तू हैक यूज़ करता, हम तो हैक यूज़ करने नहीं वाले। तो भाई लोग मैं कुछ नहीं करता इसमें से एक यूज़। तो आपको सिंपली आपको अपनी सेटिंग खोल लेनी है, फिर आपको कंट्रोल्स पे जाना है। उसके बाद से देखो यहाँ पे होल्ड फायर टू स्कोप का ऑप्शन आ रहा है, उसे आपको ऑन कर लेना है। अब कई बंदों को ऑफ होगा, तो जैसे मैं अभी ऑफ कर लिया, मेरा ऑन था तो मैं फायर कर रहा हूँ। जैसे मैंने अभी फायर किया तो रिलोड पे जा रही है मेरी गन और स्कोप नहीं हो रहा। वही आप इसे ऑन कर लोगे तो आपकी कोई सी भी स्नाइपर गन हो भाई, आप फायर बटन दबाओगे स्कोप हो जाएगी और उसी टाइम आपको गन एक्सचेंज कर लेना है, फिर आपका रिलोड भी नहीं होने वाला। एकदम आराम से गन एक्सचेंज करना, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी वरना नहीं होगा। तो लास्ट वाले टिप काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, उसे एकदम ध्यान से सुन लियो, समझ गए होगे तो भाई आपको ए डब्ल्यू चलाना आगे लगभग कोई से भी स्नाइपर गन चला लोगे। और वीडियो पसंद हो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।